कई दश्कों की बात हुई थी कॉंग्रेस रूल की अपने दश्कों को ज़रा हम सुना देते हैं ये वाला हिस्सा प्रधानोंती नरेंद्र मोधी के भाषन का जिसमें उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी पर यह आरोप लगाया कि काम को अठकाने और लटकाने में इनको पिएच का काम था और उनके दिल में ऐसी आग पड़ी थी ये रमन सिंग चत्रिश गड़ में ये भाजपावाले वो दस साल तक ही खोचते रहे यहां के सारे काम अटक जाए उसके बावजुद भी चत्रिश गड़ को आगे बढ़ाने में कोई कसर नहीं छोई तम्य गुजरात का म कि 14 के बाद ऐसी सरकार आने वाली है कि 36 गड़ को डबल इंजिन मिलने वाला है एक राइपूर का इंजिन एक नई दिल्ली का इंजिन और दोनों मिला करके 36 गड़ को आगे ले जाएंगे और हमने करके दिखाया आप अच्छी करें सुनों चुझाओं के बाद आप दस दिन इतना एक डो ती चार पांच छे साथ पांच नौश दस और दस दिन के अंदर कॉंग्रेस पार्टी का चीप मिनिस्टर आपने अठकाया काम को लटकाया और यह जो डबल इंजिन आप कह रहे हैं कि इसमें धमकी तो नहीं होती तमाम राज्यों में कि यह राइपूर में नई दिली में हमारी सरकार रहेगी तब ही आपका भला होगा वोट कीजे देखें डबल इंजिन वो होता है जो बिना रुके बिना लटके बिना भटके आगे अपने स्टेशन गंतव्य स्थान की और बढ़ जाता है और फिर अनॉंसमेंट होती है आईए आपका स्वागत है आपका गंतव्य स्टेशन आ गया है 18,000 गहाँ तक बिजली नहीं पहुंची थी वो गंतव्य स्थान तक पहुंच गए बिजली पहुंच गई 32,000,000 लोगों का अकाउंट नहीं कुला था जन्धन योजना के माद्यम से 32,000,000 लोगों का गंतव्य स्थान पहुंच गया है तेस हजार क्यलोमीटर केवल और केवल कि चाषटीस गड़ के अंदर और इचानल क WA websites को नौ हज्जार गाउं को जोड़ दिया गया है वो अपने गंतविय स्थन पर पहुंचा है फोन कंपनी हर जगह जाके राहुल गांदी जी कहते हैं कि मेड इन जावलपूर होना चाहिए मैं और और शचतिस गड़ में जाके राहुल गांदी में बेल का मुबाइल फोर्म बेल पर शुर्चा नाम नेगे बरना राशन घोटाले का नाम नेगे बरना राशन घोटाले का नाम नेगे कितने हजार करोड खा गए वो नहीं नाम नहीं लेंगे अरे जैय मोदी जी, हर हर मोदी, घर कर मोदी अरे भए जो ब्रश्चाचार आपके रमन सिंह ने क्या उसका जवाब दीजिये पनामा पेपरस का जवाब दीजिये आपका भी वीडियो था, आपका भी वीडियो था, मद्यप्रदेश के मुख्यमंतरी डाक्टर रमन सिंग आप भी बोल रहे थे, हमने आपका भी वीडियो देखा था, अरे आप भी तो कन्फ्यूस हो गे थे